मैं उपस्तित हुआ हूँ आदर्ने राश्पती जी ने अपने भाशन में आत्म निर्भर भारत को ले करके और आकांग्शी भारत को ले करके गत दिनों के जो प्रयास है उसके सबंद में विस्तार से बात कही है मैं सभी आदर्निय सदेश्यों का बहुत आभाय व्यक्त करता हूँ जिनोंने इस महत्मपूर्ण भाशन पर अपनी टिपनी की अपने विचा रखे आदर्निय दिख जी मैं अपनी बात बताने इससे पहले कल जो घटना घटी उसके लिए दो सब्दे जुरूर कहना चाहूँगा देश ने आदर्निय लता दिजी जो खो दिया इतने लंबे काल तक जिन्द की आवाज ने देश को मोहित किया देश को प्रेविद भी किया देश को भावनाओं से भर दिया और एक अहर नीस संस्कृतिक दरोहर को मजबूत करते लिए और देश की एकता को भी करीब करीब 36 भाषाओं में उन्होंने गाया ये अपने आप में भारत की एकता और अखंडिता के लिए भी एक प्रेर को दान है मैं आज आदर्णियलता देदीजी को आदर पुर्वक सरफ दान्जली देता हूँ अधर लेक्तिक जी इतियास इस बात का गवाह है कि दृतिय विश्विद्ध के बाद विश्व में बहुत बड़ा बड़लाव आया एक नया वर्ल्ड ओर्डर जिसमें हम सब लोग जी रहे हैं मैं साथ देख रहा हूं कि कोरोना काल के बाद विश्व एक नए वर्ल ओर्डर की तरफ नई व्यवस्ताओं की तरफ बहुत तेजी से आगे बन रहा है एक ऐसा टर्निंग पॉइंट है कि हम लोग एक भारत के रूप में इस आउसर को घवाना नहीं चाहिए में टेबल पर भारत की आवाज भी बुलंद रहनी चाहिए भारत ने एक लीडर्सिप रोल के लिए अपने आपको कम नहीं आखना चाहिए और इस परिप्रेच में आजहादी के अमरित महोत्सव आजहादी के 75 साल अपने आप में प्रेरक अउसर है उस प्रेरक अउसर को लेकर के नए संकल्पों को लेकर के देश जब आजहादी के 100 साल मनाएगा तब तब तक हम पूरे सामर्थ से पुरी शक्ति से पुरे समर्पन से पुरे संकल्प से देश को उस जगा पर लेकर पहुँचेंगे यह संकल्प का समर्प आदनिया तक जी बीते वर्षों में देश ने कई क्षेत्रों में मुनभूत व्यवस्ताव में बहुत मजबूती का अनुभाव किया और बहुत मजबूती के साथ हम आगे बढ़े हैं परधान मंत्री आवास योजना गरीबों को रहने के लिए घर हो यह कारकम तो लंबे समय से चला है लेकिन जो गती जो व्यापकता विशालता विवितता उसने उसमें स्थान पाया उसके कारण आज गरीब का घर भी लाखों से भी ज्यादा किमत का बन रहा है और एक प्रकार से जो भी पक्का घर पाता है वो गरीब आज लखपती की स्रेणी में भी आ जाता है कौन हिंदुस्तानी होगा जिसको इस बात को सुनकर के गर्वन हो कि आज देश के गरीब से गरीब के घर में सौचालय बना है आज खुले में सौच से देश के गाउं भी मुक्त हुए हैं कौन खुस्तानी है कौन खुस्तानी है कौन खुस्तानी आप आप ठीका ठीक नहीं है हो गया है मैं बैठने के लिए तेया हूँ आप भूले है आपको दन्यवाद करके शुरू करो बहुत बहुत दन्यवाद आपका प्यार अजरा मर रहे है प्लीज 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 आज हादी के इतने सालों के बाद गरीब के घर में भी जब रोशनी होती है तो उसकी खुशियां देश की खुशियों को ताकत देए जल्ती हुई आखों के साथ काम करने वाले मा को और जिस देश में घर में गैस कनेक्षन हो यह स्टेटर सिंबॉल बन चुका था उस देश में गरीब के घर में गैस का कनेक्षन हो धुरे वाले चुले से मुप्ति हो तो उसका आनंद कुछ और ही होता है था हमारी माता है भेहने उनका पूरा प्लेश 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 बेटिये आपको मैंने प्रयात मुखा दिये तरिका ठीक नी ए दादा ने दादा को बिच बिच में मौका देना चाहिए क्योंकि दादा उमर के इस पड़ाओं में भी बजपना का मज़ा लेते रहते हुआ आज गरीब का बैंक में अपना शाका हो आज बैंक गरीब भी अपने टेलीफॉन से बैंक के खाते का उप्योग करता हो सरकार के द्वारा दिये गई राशी सीधी डारेक मेनिफिट ट्रांसफर के तहत उसके खाते में पहुंचती हो यह सब अगर आप जमीन से जुड़े हुए होते हैं अगर आप जनता के बीच में रहते होते तो जुरूर यह चीजे नजर आती दिखाई देता है लेकिन दुर्भाग यह है कि आप में से बहुत लोग ऐसे हैं जिनका जिनके सुई काटा दो हजार चौदा में अटकाफ हुआ है और उसे वो बाहर ही निकल नहीं पाते हैं और उसका नतीजा भी आपको भुगतना पड़ा है आपने जो अपने आपको एक ऐसी मानसिक अवस्ता में बांत के रखा है देश की जनता आपको पहचान गई है कुछ लोग पहले पहचान गए, कुछ लोग देल से पहचान गए और कुछ लोग आने वाले समय पहचानने वाले अब देखिए आप जब इतना सारा लंबा उपदेश देते हैं तब भूल जाते हैं 50 साल तक कभी आपने भी देश में यहां बैठने का सोभाई के प्रात्त किया था और क्या कारण है कि आप सोच नहीं पाते अब आप देखिए नागालेन के लोगों ने आखरी बार 1998 में कॉंग्रेस के लिए वोट किया था करीब 24 साल हो गए ओडिसा ने 1995 में आपके लिए वोट किया था सिरफ 27 साल हो गए आपको वहाँ एंट्री नहीं में गोवा में 1994 में पूर्ण बहुमत के साथ आप जीते थे 28 साल हो गए गोवा ने आपको स्विकार नहीं किया पिछली बार 98 में 88 में त्रिपुरा में वहाँ की जनता ने वोट दिया था करीब 34 साल पहले त्रिपुरा में कॉंग्रेस का हाल है यूपी बिहार और गुजराथ आखिर में तमिल नारू के लोगों ने प्लीश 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 तमिल नारू मैं इसके लिए सहमत हूँ अगर आप उस मर्यादा का पालून करते हैं और इस जगा का उप्योग न करते हैं और बड़ा दुग्राग माने अद्दग जी माने अद्दग जी तमिल नारू आखिर मैं 1962 में यहने करीब साथ साल पहले आपको मोका मिला था तेलंगना बनाने का स्रेय नेते हैं लेकिन तेलंगना बनने के बाद भी वहां की जनता ने आपको स्विकार नहीं किया जारखन का जन्म हुआ बीच साल हो गए पूर्ण रुप से कॉंग्रेस को स्विकारते नहीं है पिछले दर्वाजे से वो गुसने का प्लियास करते है माने अद्दग जी सवाल चुनाव नतीजों का नहीं है सवाल उन लोगों की नियत का है उनकी नेक दिली का है कि इतने बड़े लोग तंत्र में इतने साल तक सासन में रहने के बाद देश की जनता हमेशा हमेशा के लिए उनको क्यों नकार रही है और जहां भी ठीक से लोगों ने रह पकड़ ली दुबारा आपको प्रवेश करने नहीं दिया है इतना सारा होने के बावजुद्भी हम तो एक चुनाव हार जाए ना महिनों ताक न जाने एको सिस्टिम क्या क्या करती है इतना सारा प्रवेश होने के बावजुद्भी ना आपका हंकार जाता है ना आपकी एको सिस्टिम आपके हंकर को जाने देती है इस बारा जिरंजन जी बहुत सारे शेर सुना रहे थे चलिए मोका मैं भी ले लूँ और जब अहंकार की बात मैं कर रहा हूं तब तो मुझे कहना ही पड़ेगा वो जब दिन को रात कहें तो तुरंत मान जाओ नहीं मानोगे तो वो दिन में नकाब ओड लेंगे जर्रत हुई जर्रत हुई तो हकिकत को थोड़ा बहुत मरोड लेंगे वो मगरूर है खुद की समझ पर बे इंतहा उन्हें आइना मत दिखाओ उन्हें आइना मत दिखाओ वो आइने को भी तोड़ देंगे अ विसकत्त्ति कई अज़ख करतार हिए प्लेश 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 टेंगे लियंगे अनीमिय महोत्सव आज़ादी के 75 वर्ष में आज़ देश आज़ादी का अमरत महोत्सव मना रहा है और देश अमरत काल में प्रवेश कर रहा है आज़ादी के इस लड़ाई में जिन जिन लोगों ने योगदान किया वह किसी दल के थे या नहीं थे इन सब से परेउट करके देश के लिए जीने मरने वाने लोग देश के लिए जवानी ख़पाने वाने वाने लोग यहर किसी को समरन करने का पुन्य समरन करने का अवसर है और उनके सपनों को याद करते हुए कुछ संकल्प लेने का अवसर है आदेनिय दजी हम सब समस्कार से स्वभाव से व्यवस्ता से लोक तंत्र के प्रतिवद्द लोग है और आच्छे नहीं सद्यों से है लेकिन ये भी सही है आलोचना ये जीवन्त लोक तंत्र की जीवन्त लोक तंत्र का एक आभूशन है लेकिन अंद विरोध ये लोक तंत्र का अनादर है सबका प्रयास इस भावना से भारत ने जो कुछ हासिल किया है अच्छा होता उसे खूले मन से स्विकार किया गया होता उसका स्वागत किया होता उसका गवरवगान करते हैं बीते दो सालों में सो साल का सबसे बड़ा वैश्विक महामारी का संकत पूरी दुनिया की मानुवजाद जेल रही है जिनोंने भारत के अतीत के आधार पर ही भारत को समझने का प्रयास किया उनोंने उनको तो आसिंका थी कितना बड़ा विशाल देश इतनी बड़ी आवादी इतनी विविदताया ये आदतें ये स्वभाव शायद ये भारत इतनी बड़ी लड़ाई नहीं लड़ पाएगा भारत अपने आपको बचा नहीं पाएगा यही उनकी सोच थी लेकिन आस्थिती क्या है मेडी इंडिया कोविटी के कोविड वक्षिन दुनिया में सबसे प्रभाई है आज घारत शत्व प्रतीशत पहली डोश इस लक्ष को निकर करीकरी पहुंच रहा है और लगभग अस्थी प्रतीशत सेकंड डोश उसका पड़ाव भी पूरा कर दिया है मन्य अद्धिक जी कोरोना एक वैश्विक महामारी थी लेकिन उसे भी दलगत राजनीती के लिए उप्योग में लाए जाओं क्या ये मानवता के लिए अच्छा है भारत जैसे मैंने अद्धिक जी मैंने तो किसी का नाम नहीं दिया कोई भी टोपी पहन लेने के गया जरोते जी लेकिन जब आप खड़े ही गो गए तो आप मैं नाम दे करके बोलना चाहता हूँ अब आप खड़े ही हो गए हैं तो मैं नाम दे करके बोलना चाहता हूँ इस कोरोना काल में कॉंग्रेस ने तो हद कर दी कि अपिखो फिली लहर के दोरान को का दूँगा आपको प्लीश आपी अदिया मौन बाहने सोगे से प्लीश ठीज है ये तरीका ठीक नहीं है या आपको मैंने प्लीश बाते हैं प्लिश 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 फ्लिश प्लिश । मामने अग्जी अभी तो मैंने सिर्ट इतना का हब कर दी प्लिश पहली लहर के दौराओं को मैंने आप दếस जाने प्रयाप्ट अफ्शल दिया था लॉक्डाउन का पावन कर रहा था जब डबली ओचो दुनिया भर के लोगों को सला देता था सारे हिल्थ एक्सपर्ट कह रहे थे कि जो जहां है वही पर रुके सारी दुनिया में ये संदेज दिया जाता था क्योंकि मनुष्य जहां जाएगा अगर वो कोरोना से संक्रमित है तो कोरोना साथ ले जाएगा कब कांग्रेस के लोगों ने क्या किया मुंबई के रेलवे स्टेशन पर खड़े रह करके मुंबई छोड़ कर जाने के लिए पोसाइद करने के लिए मुंबई में स्रमीकों को टिकर दिया गया मुफत में टिकर दिया गया लोगों को प्रेरित किया गया कि जाओ महराष्ट का महराष्ट में हमारे पर जो बोज आए वो जरा कम हो और जाओ तुम उत्तपदेश के हो तुम बिहार के हो जाओ बहां कोरोना ख़लाओ आपने आपने ये बहुत बड़ा पाप किया महाफ़ात तफ्री का माहूल करणा कर दिया आपने हमारे स्थ्रमिक भाईयों बैनों को अनेख परेशानियों में दकेल दिया आर्मानिय दिक जी उत समय दिल्ली में ऐसी सरकार थी दिल्ली में ऐसी सरकार थी जो है उस सरकार ने तो जीप पर माईक बांद करके दिल्ली की जुगी जोपणी में गाड़ी घुमा करके लोगों को कहा संकत बड़ा है भागो गाउ जाओ गर जाओ और दिल्ली से जाने के लिए बसें दी आधे रस्ते छोड़ दिया और समी को को लिए और एक मुसिबते पैदा की और उसका कारण हुआ कि यूपी में उत्राघंड में पंजाम में जिस कोरोना की इतनी गटी नहीं थी इतनी तिवरसा नहीं थी इस पाप के कारण कोरोना ने वहाँ भी अपनी लपेट में ले लिया मानिय अद्जी ये कैसी राजनीती है मानव जात पर संकट के सबाए ये कैसी राजनीती है ये दन का तराजनीती कब तक चलेगी आदेने अद्जी जी कांग्रेस के इस आचरण से स्रम नहीं नहीं पूरा बेश अचंबित है दो साल से देश सो साल की सबसे बड़े संकट से मुकाबला जूज कर रहा है कुछ लोगों ने जिस प्रकारता व्यवार किया देश उसे सोच में पड़ गया है क्या ये देश आपका नहीं है क्या देश के लोग आपके नहीं है क्या उनके सुख दुख आपके नहीं है इतनी बड़ी संकट आया कई राजनितिक दल के नेता जरा आत्मने रिछण करें कितने राजनितिक दल के नेता जो जनता के माने हुए नेता अपने आपको मानते हैं उन्होंने लोगों को रिक्वेस्ट की हो अपील की हो भई कोरोना का एक ऐसा संकट है पैश्विक माहमारी है आप मास्क पहनो हाथ धोना रखो दोगज की धुरी रखो कितने नेता है क्या ये बार बार देश की जनता को अगर कहते तो उसमें कोई बीजेपी की सरकार को क्या फाइदा होने वाला था मोदी को क्या फाइदा होने वाला था लेकिन इतने बड़े संकट में भी इतने बड़े संकट में भी इतना सा पवित्र काम करने से भी चुक गए कुछ लोग हैं उनको ये इंतजार था कि ये कॉरोना वाइरस मोदी की छबी को चपट में ले लेगा बहुत इंतजार किया और कॉरोना ने भी आपके धहरिये की बड़ी कुजोटी की है आए दिन आप लोग औरों को नीचा दिखाने के लिए मात्मा गहंदी का नाम लेते हैं मात्मा गहंदी की स्वदेशी की बात इसको बार बार दोहराने में हमें कौन रोगता है अगर मोदी वोकल फॉर लोकल कहता है मोदी ने कहा इसलिए शब्दों को छोड़ दो भाई लेकिन क्या आप नहीं चाहते हैं देश आत्मन निर्फर बने हैं जिस मात्मा गहंदी के अधर्शों की बात करते हैं तब भारत में इस अभियान को ताकत देने में जूरने में आपका क्या जाता था उसका नेतरुद्वाब लीजिए मात्मा गांदी जी किया स्वदेश के निर्णे को आगे बढ़ाएगे देश का बला होगा और हो सकता है आप मात्मा गांदी के सपनों को सच होते देखना नहीं चाहते हैं माने दग जी आज पूरी दुनिया योग के लिए एक प्रकार से कोरोना में तो योग ने दुनिया भर में जगा बना लिए दुनिया भर में कौन हिंदुस्तानी होगा जिसको योग के लिए गर्वन हो आपने उसका भी मजाक उड़ाया उसका भी भुरोध किया अच्छा होता आप लोगों को कहते हैं संकट में घर में हैं यह उगा कीजिए आपको फाइदा होगा क्या नुक्सान था फिट इंडिया युवा मंच होते हैं अगर हम समने मिल करके अगर इस फिंड इंडिया के द्वारा देश की युवा शक्ति को इस सामर्थ की तरफ आके बढ़ने के लिए कहते हैं लेकि उसका भी उपास यारे क्या हो गया है आपको मुझे समझ नहीं आ रहा है और इसलिए मैं आज मैं राज कोई आपको बुसने नहीं दे रहा है मानिय अद्रग जी कभी कभी मैं यह विशेश्ट प्यार से कह रहा हूं नाराज में तो हो जाना मुझे कभी कभी मान्य अद्रग जी के विचार आता है उनके बयानों से उनके कारकमों से उनके कर्चूत्वawk से जिस प्रकार से आप बोलते हैं जिस प्रकार से मुद्धों से जूड़ते हैं ऐसा लगता है कि अपने मन बना लिया है कि सो साल तक सत्ता में नहीं आना है कोई ऐसा नहीं करता जी थोड़ी सी मैं आशा होती थोड़ा सा भी लगता हाई आज देश की जनता फिर से फुलहार करेगी तो ऐसा नहीं करतेगी और इसलिए खैर अब आपने ही ताय कर लिया है सो साल के लिए तो फिर मैंने भी तयारी कर लिया है मैंने दगी ये सदन इस बात का साक्षिक है कि कोरोना वैश्विक महमारी से जो बनी सित्या जो सित्या उत्पन हुई उसको निपटने के लिए भारत ने जो बेरान निती बनाई उसको ले करके डेव बन से क्या क्या नहीं कहा गया किस किस ने क्या बोला आज वो खुद देखेंगे तो उनको हैरानी हो जाए कि ऐसा कैसे बुलवा लिया किसने बुलवा लिया पता नहीं क्या बोलती है हम लोग दुनिया के वहर लोगों से बड़ी बड़ी कांफरेंस कज गई ऐसी बाते बुलवाई गई ताकि पूरे विश्व में भारत बद्लाम हो खुद को ठीके रहने के लिए आर्थिक आयोजेन को भारत कैसे चल रहा है माई गॉड क्या कुछ कहा रहा है बड़े बड़े पंडी तो ने क्या कहा रहा है पूरी आपकी एको सिस्टिम लग गई थी हम जो भी समझते दे भगवान ने जो समझ दी थी लेकिन समझ से जादा समर्पन बहुत बढ़ा था और जहां समझ से समर्पन जादा होता है वहाँ देश और दुनिया को अर्पन करने की ताकट भी होती है और वो हमने करके दिखाया है और जिस रास्ते पर हम चले आज कि नीतियों को लेकर करना कालखन में अपने आपको आगे बढ़ाया वह अपने आपने के उधार नहीं है और अनुभाव भी हम करते हैं हमने देखा है माने जी भारत आच दुनिया की माने जी भारत आच दुनिया की जो बड़ी कौनामिज है उसमें सबसे तेजी से विक्सित हो रही बड़ी अर्थे बवस्ता है माने जी इस कोरोना कालखंड में भी हमारे किसानों ने रेकोर्ड पैदावर की सरकार ने रेकोर्ड खरीदी की दुनिया के अने देशों में जहां खाने का संकट पैदा हुआ और आपको पता होगा सो साल पहले जो आपदाई थी उसके जो रिपोर्ट है उसमें बही बात कहीं गई है असी करोड से अधिक देश वात्यों को मुप्त राशन उप्लब्द कराया और आज भी करा रहे हैं मन्य अद्र जी हमारा टोटर एक्सपोर्ट हिस्टोरीकली हाइस रेकोर्ड पर है और ये कोरोना काल में है कुरुसी एक्सपोर्ट एतियासिक चुद्ध पर पहुचा है सब्पर एक्सपोर्ट नई उचाई तरफ बढ़ रहा है मोबाईल फॉन एक्सपोर्ट अभुत्पुर भुर्द्धी हुई है डिफेंस एक्सपोर्ट कईयों को परिशानी हो रही है यहाद मंदिर भर भारत का कमाल है कि आज देश डिफेंस एक्सपोर्ट में भी अपने पहचान बढ़ा रहा है कि एप्रियाई और एप्पी आई माने अद्यक जी जीट के साथ हमारा एक्सपोर्ट इक्सपोर्ट नहीं है भाणने सदर्शेप एक फुर्ट एक बिट एक फुरेट एक बेट एक फुरेट पर और चुक्रिये आप को आप चुक्रिए मानने सदस्ष करना मैंने सभी मानने सदस्षों को परियाप्त समय परियाप्त अफसर दिया है लेकिन मानने सदस्ष आपने जब बोला तो मैंने कहा कि कोई भी इस सदन में नेता बोल रहे हैं कोई टिपना टिपनी करेंगे लेकिन आज आप यह उचित विहार नहीं है सदन के नेता बोल रहा है, सदन की घरिमा को बना रहा है, ये ये मेरा आप से आ कर रहा है। आपको मैं बोलने का मोगा दूआ है। ठीक है। प्लीच, आप समझाएंगे, समझाएंगे, आप पुरा सुनो सब समझाएंगे। सदन में थोड़ी बहुत टोका टोकी तो आवश्चक होती हैं जड़ा गर्मी रहती हैं लेकिन जब सीमा के बहार जाता है तो जड़ा लगता है कि हमारे साथ ही ऐसे हैं माने अधिक जी उनकी पार्टी के एक MP ने चर्चा की शुरुआत की थी और यहां से कुछ छोटा मोटा नोग जोग चल रहा था और मैं मेरे कमरे से स्क्रीम पर देख रहा था कि हमारे मंतरी प्रहला जी पीशे गए सब को रोका और वहां से चलेंज आई कि अगर हमारे रोको गए तो तुम्हारे नेता का ये हाल करेंगे क्या इसी का ये हो रहा है क्या मानिय अधिक जी आपको अपना सियार सुधारने की पूशिस तो करने चलेंगे और मैं मानता हूं जितना किया है उसे आपका सियार ठीव खो गया है जिन लोगों को रिजिस्टर करना है आपको इस पराक्रम को कर लिया है जिए ज़्यादा कर रहे हो इस सत्र में तो कोई आपको निकालने का नहीं मैं आपको गरटी देता हूँ इस जगा से रिन्यूबल एनर्जी के एक शेत्र में आज हिंदुस्तान दुनिया के टॉप फाइव कंट्री में है माने अद्धर जी ये सब इसलिए संभव हुआ है कि कोरोना कायन में इतना बड़ा संकट सामने होने के बावजुदी अपने कर्तविया को निभाते हुए इस संकट के काल में देश को बचाना है तो रिफॉर्म जरूरी थी और हमने वो जो रिफॉर्म किये उसका परिड़ाम है कहा जम इस तरीके स्थिति पर आगर पहुँचे मानिय अद्रग जी मैसे प्लीश सहीद आप बेठिये रहु द्योग को गलत तरीका है आपका जरूरी सपोर्ट देए ऐसे निचले आपको प्रक्रियाओं को सरल किया आत्म निर्भर भारत का जो मीशन है उसको हमने चरितात करने के लिए भरपुर कोशिश की यह सारी उपल किये हैं जब रांतराश्चे स्तर पर अर्थिक जगत में बहुत बड़ी उथल पातल आज भी चल रही है कि सप्लाइचेन पुरी तरक चर्मरा गई है कि लॉजिस्ट्रिक सपोर्ट में एक संक्ट मैदा हुए है दुनिया में सप्लाइचेन की वेज़े से केमिकल फटिलाइजर पर कितना बड़ा संक्ट आया है और भारत आयात करने पर डिपंडेंट है कितना बड़ा आर्थिक बोज देश पर आया है पूरी विश्व में हालत पैदा हुई है लेकिन भारत ने किसानों को इस पीडा जेलने के लिए मजबूर नहीं किया भारत ने वो सारा बोज देश ने अपने कंदों पर उठाया और किसान को ट्रांसपर नहीं होने दिया है भारत ने सप्टिलाइजर की सप्लाई को भी निरंतर जारी रखाए कोरोना के संक्रकाल में भारत ने अपनी खेटी को अपने छोटे किसानों को संक्रक से बहार निकान देक लिए बड़े फैस लेगिए मैं कभी कभी सोचता हूँ जो लोग जड़ों से कटे हुए लोग है दो दो चार चार बिड़ी से महलों में बैठने के आदत हो गई है वो देश के छोटे किसाने की क्या समझा है वो समझी नहीं पाए उनके अगल वगल में जिन किसानों की उनकी पहुंच थी उससे आगे देख नहीं पाए है और मैं कभी ऐसे लोगों को पूछना चाहता हूं कि छोटे किसानों के परती आपकी इतनी नफरत क्यों है क्या आप छोटे किसानों के कल्यान के लिए आप रोडे अटकाते रहते हो छोटे किसानों को इस संक्र में रालते हो मानियत जी अगर गरीबी से मुक्ति चाहिए तो हमें हमारे छोटे किसानों को मजबूत बनाना होगा ग्रामी अर्थिवावस्ता को मजबूत बनाना है तो हमारे छोटे किसानों को मजबूत बनाना होगा अगर हमारा छोटा किसान मजबूत होता है चोटी सी जमिन होगी दो हेक्टर की भूमिन होगी तो भी उसको आधूनिक करने का वो प्रयास करेगा नया सिखने का प्रयास करेगा और उसकी ताकत आएगी तो देश की अर्थरचना को भी ताकत मिलेगी और इसलिए आधूनिक ताके लिए छोटे किसानों की तरफ ध्याम देने का हमारा प्रयास है लेकिन छोटे किसानों के प्रती जिन लोगों के मन में नफरत है जिन्होंने छोटे किसानों के दुखदब नहीं जाना है उनको किसानों के नाम पर अपनी राजनीती करने का कोई हक नहीं बनता है मान्य दग जी इस बात को हमें समझना होगा सेक्रो वर्षों का गुलामी कालखन उसकी जो मानसिक्ता है वो आजादी के 75 साल के बाद भी कुछ लोग बदल नहीं पाए ये गुलामी की मानसिक्ता किसी भी राश की प्रगती के लिए बहुत बड़ा संकट होती है लेकिन मान्य दग जी आज देशना में चित्र देखता हूँ एक ऐसा समुदा है एक ऐसा वर्ग है आज भी वो गुलामी की मानसिक्ता में जीता है आज भी 19 वी सदी के काम उस सोच उनसी में जक्रा हुआ है और 20 वी सदी के जो कानून है वही कानून उसको कानून लगते है मान्य दग जी गुलामी की मानसिक्ता 19 वी सदी का रहन सें 20 वी सदी के कानून 21 वी सदी के आकांच्छाए पूरी नहीं कर सकते 21 वी सदी के अनुकुल हमें बढ़लाव बहुत जरूरी है माने अद्दक जी जिस बढ़लाव को हमने अस्विकार किया उसका प्रेणाम क्या है फ्रेट कोरिडोर इतने मनोमंतन के बाद कई वर्षों तक उसके बाद योजना बनी 2006 में प्लानी 2006 से 2014 तक का उसका हाल देखिए 2014 के बाद उसकी तेजी आई यूपी में सर्यू नहर प्रियोजना सत्तर के दसक में शुरू हुई सत्तर देखिए और उसकी लागत सौ गुना बढ़ दे हमारे आने के बाद हमने उस काम को पूरा किया कैसी जो कैसी कोशे क्या दरिके है यूपी का अर्जुन डेम प्रियोजना 2009 में सुरी हुई 2017 तक एक तिहाई खर्चा हुआ हमने इतने कम समय में इसको पूर्ण कर दिया अगर कंग्रेश के पास इतनी सकता थी इतनी सालों तक सब्सक्राथ तो चार धाम को वो औल बेदर सडकों में परिवरित कर सकते थे जोड सकते थे लेकिन नहीं किया वाटर वें आप अ मुप्वाटर वें का समतिया है अमारा की देश था कि हमने वाटर वें को नकार दिया आज हमारी सरकार को waterway पर काम कर ला रहा है पुरानी अप्रोच से गौरदपुर के कारखाना बंध होता था हमारे अप्रोच से गौरदपुर का फर्टिलाजय का कारखाना शुरू होता है मानिय अद्यजी मानिय अद्यजी यह लोग ऐसे हैं जो जमीन से कटे हुए है उसके कारण उनके लिए फाइल की मुमेंट फाइल में सही नेचर करके कौन अगला मुलाकाती आएगा उसी के इंतिजार में जो रहते हैं आपके लिए फाइल सब कुछ है हमारे लिए 130 करोर देश्वाश्यों का हम लाइब बदलने के लिए जी जान से जिटे हुए लोग आज उसी का प्रणाव है प्रदान मती ग्रती शक्ति मास्टर प्लान एक भुलिष्ट निगे प्रो टुक्ड़ों पहीं एक आदा का मुहारा है रोड बन रहा है फिर बिजनी वाला आकर के खुदाई करता है वो ठी ठीक होता है फिर पानी वाला आकर के खुदाई करता है तो सारी समस्वाश्यों से बहार आकर के हमने डिस्ट्रिक लेवल तक गती शक्ति मास्टर प्लान के दिशा में हम काम कर रहे हैं उसी प्रकार से हमारा देश की विश्रस्ता को देखते हुगी है मल्ति मोलेट टांसपोर्ट सिस्टिप उस पर हम बड़ा जोड़ दे रहे हैं और connectivity पर इसके का अधार को हम जोड़ दे रहे हैं आजाजी के बंगात सबसे टेज गती से ग्रामीट सड़के कहीं बन रही है तो इस पांच साल के कालखन में बनीगी मालने दिख जी नेशना है बन रहा है रेलेवे लाइनों का पिजली करान हो रहा है आजदेश नए एरपोर्ट्स हैलिपोर्ट्स और वाटर ड्रॉम का साइबर नेटवर्क के लिए काम चल रहा है माने दिख जी यह सारे काम ऐसे हैं जो रोजगार देते हैं ज्यादा से ज्यादा रोजगार इनी कामों से मिलता है आज उनी गिंस पास्रक्टर आज देश की आवश्यक्ता है और अभूतपुर्वन निवेश भी हो रहा है और उसी से रोजगार भी भाड़ना है विकास भी बढ़ना है और विकासी गती भी भी बढ़ना है और इसलिए आज देश उस दिशा में काम कर रहा है माने अधक जी जितनी जादा अर्थवाश्यक्ता ग्रो करेंगी है उतने ही रोजगार59 अउसर पुदा होंगे और इसी लक सक्टर में हमारा उत्पाद बढ़ रहा है अत्मंदिर भारत है वियान के एक हम आज ग्लोबल वैल्यूचेन के हिस्से बन रहे हैं यह अपने आप में भारत के लिए अच्छी निशानी है हमारा बड़ा फोकस, MSME और टेक्सनाइल जैसे लेबर इंसेंटिव सेक्टर्स में है, MSME की परिभासा में हमने सुधार करके उसको भी नए अउसर दिये हैं, अपने छोड़े हुद्यों को वो सुरसित करने के लिए, MSME के लिए, सरकार ने इस कोरोना के विकट कांखन में तीन लाग करोर रुपिये की विशेश योजना भी शुरूप की है, और उसका लाग हमारे MSME सेक्टर को मिला रहे हैं, और इसका बहुत बढ़िया स्टडी SBI ने देड करोन नोकरिया बची हैं, और करीब 14 प्रतिशत MSME, लोंज के करन, NPA होने की जो संभावना थी, उससे बच गए हैं, मांदे देजी, जो सदसे जमीन पर जाते हैं, वो इसके प्रभाव को देख सकते हैं, विपक्सके भी कई साथ ही मुझे बिलते हैं, कहते हैं, कि MSME शेक्टर को इस संकर की गड़ी में बहुत बड़ा सहारा दिया है, मान यद्दक जी, उसी प्रगारते मुद्रायोजना, कितनी सफल रही हैं, हमारी माका है बहने कितनी इस ठेत्र में आई हैं, लाखों लोग, बिना गारंटी बैंक से लोन ले करके, आज अपना स्वर र लोगों को रोजगार वी देते हैं, स्वानिति योझना, स्ट्रीट बेंडर्स, कभी हमने सोचा नहीं, पहले बार आज या इक बात, स्ट्रीट बेंडर्स और बैंक के अंदर से लोन मिरना हैं, और हमारा स्ट्रीटवें डिजिटल टांजिक्शन कर रहा है, और करोर समीको को लाब मिजाए है हमने गरीब समीकों के लिए दो लाग करोड रुपे से ज़्यादा खर्च किये हैं आत्मनिर्वार भारत रोजगार योजना के तहर हजारों लाबारिशिकों के खाते में हमने सीधे पैसे टांस्फर किये मानिर्देजी इंडिस्ट्री को गती देने बहतर इंफ्रास्रक्टर की बहुत जरूरत होती है पी एम गती शक्ति नेस्टर प्लांट मास्टर प्लांट यह हमारे लॉजिस्ट्रिक कोस्ट को बहुत कम करेगा उसके कारण देश में भी माल सस्ते में पहुँच पाएगा और करने वाले लोग भी दुनिया के साथ कम्पेटिशन कर पाएगे और इसलिए टी एम गती शक्ति प्लान आने वाले दिनों बहुत लाब पारग होने वाला है मन्यद्य जी सरकार ने एक और बड़ा काम किया है नए इक्षेत्रों को एंट्रेप्रेनेस को उसके लिए हमने ओपन कर दिया है आत्मन निर्भर भारत योजिना के तहत स्पेस डिफेंस ड्रोंस माइनिंग को प्राइवेट सेक्टर को आज बेश के विकास में भागिदार बड़े के लिए हमने निमंत्रित किया है देश में एंट्रेप्रेनेस के लिए बैतल महोल बनाने के लिए सिंपल टैक्स सिस्टिम की शुरुवात हजारों कम्प्लाइंसिज हमारे देश में आदास ऐसी हो हर डिपार्टमें ये लाओ वो लाओ एक अगर लाओ वो नाम ला को सारा करीब 25,000 कम्प्लाइंसिज हमें खतम किये हैं आज मैं तो राज्यों से भी आगर करूँगा कि वे भी डून डून कैसे कम्प्लाइंसिज खतम करें देश के नागरिकों को परिशानी हो रही है उसको समझे हम लोग आद देश में इस प्रकार के बेरियस हटाए जा रहे हैं गौमेस्टिक इंडिस्ट्री को लेवल प्लेफील्ड देने के लिए एक के बाद एक कदम हम उठाते जा रहे हैं माने अद्दक जी आद देश उस पुरानी अवधारना से बहाल निकल रहा है हमारे देश में सोच बन गए कि सरकार ही भाग्य विदाता है तुम्हे सरकार पर ही निर्भर रहना पड़ेगा तुम्हारी आचा आपक्षा है कोई पूरी ने कर सकता है सरकारी करेगी सब कुछ सरकार देगी यह हम लोग ने इतना इगो पाल के रखा था और उसके कारण देश के सामर्थ को भी चौट पहुची है और इसलिए सामान्य युवान के सपने युवा कोशल उसके रास्ते हम ने सिरे से सोचा शुरू किया सब कुछ सरकार करती है इसा नहीं है देश वाजियों की ताकत अनिक ज़्यादा होती है वो सामर्थ के साथ अगर संकल कुछ साथ जुड़ जाते है तो पढ़ना मिलता है आप देखिए 2014 के पहले हमार देश में सिरफ 500 स्टार्ट अप थे जब अफसर दिया जाता है देश के नवजवानों को क्या प्रणाम आता है इन साथ साल में 2014 के पहले 500 स्टार्ट अप इस साथ साल में 60,000 स्टार्ट अप इस देश में ठाम जाते हैं ये मेरे देश के युवाओं की ताकत है और उसमें यूनिकॉन बन रहे हैं और एक एक यूनिकॉन याने हजारों करोड की उसकी वैलू तय हो जाती है मालने अद्रग जी और बहुत ही कम समय में भारत के यूनिकॉन सेंचुरी बनाने की दिशा में आगे बन रहे हैं यह बहुत बड़ा है हजारों करोड की कंपनी बनने में पह करां साल दो साल के अंदर हजारों करोड के कारोबार को उनके आसपास वो देख पा रहे हैं आज मानिये दग जी हम स्टार्ट अप्स यूनिकॉंस में इस मामले में दुनिया में टॉप थ्री में पहुंच गए हैं कौन ही दुस्तानी होगा जिसको गर्वन ही होगा लेकिन ऐ कारकार का अंद विरोध करने की इनको आदत लेग गई है सुबह सुबह सुरू हो जाते हैं और यहां मैंने देखा हमारे अधिरंजन जी कह रहे थे क्या रखा हैं मोधी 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 करते रहे तो हैं यही कर रहे हैं उनसार लोग मोधी मोधी बोधी बोल रहे हैं हाथ को ब सुबह होते ही शुरू हो जाते हैं एक पल आप लोग एक पल बोधी के मिला नहीं बिता सकते हैं अरे मोधी तो आपकी प्रार सकती है एक बोल रहे हैं ना मानिये मानिये चलो कुछ लोग देश के नुजवानों को देश के एंटर्प्रेनर्स को देश के वेल्स क्रियेटर्स को उनको डनाने में आनंद आता है उनको भैवित करने में आधाता है उनको गुम्रा करने में आधाता है देश का नुजवान उनकी बाते सुन नहीं रहा है इसके कान देश लिए अधर जी आज जो यूनिकॉम है यही उस में से कुछ मल्टी नेशनल कंपनिया बनने का सामरत रख लेकिन कॉंग्रेस में ऐसे लोग बैठे हैं जो कहते हैं जो हमारे उद्ध्य भी है उनके लिए कहते हैं और आपको भी जानकर क्या आश्चेर होगा क्या कहते हैं वो क कोरोना वाइरस का वेरियंट बताइए क्या हो गया हमारे देश के उद्ध्य में एक कोरोना वाइरस के वेरियंट है क्या हम क्या बोल रहे हैं इसके लिए बोल रहे हैं कोई ज़रा आपके अंदर बैठे ते ज़रा बोलो तो से भी क्या हो रहा है पार्टी का नुक्सान हो मानिय दगी जो इतिहास के सबक जो लोग इतिहास से सबक नहीं लेते हैं वो इतिहास में खो जाते हैं मानिय दगी यह मैं इसलिए कह रहा हूं जरा साट से साट से अच्छी का दाइका साट से अच्छी का दाइका उनके सभी प्रमुख लोग उसमें आ जाते हैं जो देश का नितृत्व करते थे उस कालखन की बात कर रहा हूं साट से अच्छी के दसक में क्या नेरेटिव होता था कॉंग्रेज के ही सत्ता साथी कॉंग्रेज के सांस रहकर के सूप हो गने वाले लोग यह वो ही लोग पंडित नहरु जी की सरकार को और स्रीमत इंद्रा गांदी जी की सरकार को क्या कहते थे यह तो टाटा बिल्ला की सरकार है इस सरकार को तो टाटा बिल्ला चला रहे हैं साथ से असी दसक तक यही बाते बोली जाती थी नहरु जी के लिए बोली जाती थी इंद्रा जी के लिए बोली जाती थी और आपने उनके साथ भगीदारी की सत्ता में लेकिन उनकी आदते भी लेनी आप भी उसी भाशा को बोल रहे हो मैं देख रहा हूँ आप इतने नीचे गए हो हाँ मुझे लगता है कि आज पंचिंग बैग बदल गया है लेकिन आपकी आदत नहीं बदली है मुझे विश्वाथ है यही लोग सदन में कहने की हिम्मट करते थे भार दो बोलते ही थे गाम होता मिले चुप नहीं रहते थे वो कहते है में किन इंडिया हो जी नहीं सकता है बताओ इसमें आनंदार है कोई ऐसा हिंदुस्तान के लिए सोच सकता है क्या कि में किन इंडिया हो जी नहीं सकता है अरे भै आपको तकलिफ होगी हम आंकर के करेंगी ठीक इसा बोलो देश को को गाली देते हो जी देश के खिलाब को बोलते हो मेकिन इंडिया फोरी सकता है मेकिन इंडिया का मज़ा उख उणाय गया और आज देश की हुआश्शक्ति ने देश के एंट्रपरणर ने करके दिखाया आए आप मजाक के विशे बन गए हो और मेक इन इंडिया की सफलता आप लोगों को कितना जर्द रे रही है ये मैं बनी भाती समझ पा रहा हूँ मानिया देख जी मेक इन इंडिया से कुछ लोगों को तकलीब इस बात के लिए है क्योंकि मेक इन इंडिया का मतलब है कमिशन के रास्ते बन मेक इन इंडिया का मतलब है ब्रस्टाचार के रास्ते बन मेक इन इंडिया का मतलब है तीजोरी भरने के रास्ते बन और इसलिए मेक इन इंडिया कही विरोग करो भारत के लोगों के सामर्थ को नजर अंदाज करने का पाप देश के लगून दम्यों के सामर्थ का अपमान देश के युवाओं का अपमान देश की इनोवेटिव छम्ता का अपमान मानिय दग्जी निराशा का भातावरन खुद निराश हैं खुद सफल नहीं हो पा रहे हैं इसलिए देश को असफल हो रहे करने के जो खेल चल रहे हैं उसके खिलाब देश का नवजवान बहुत जाग चुका है जागृत हो चुका है मानिय अद्धक जी पहले जो सरकार चलाते दे जो और जिन्हों ने 50 साल तक देश की सरकारे चलाई मेकिन इंडिया को लेकर उनका कह रहे है था सिर्फ डिफेंस सेक्टर को हम देखे तो सारी बाते समझ आती थी वो क्या करते थे कैसे करते थी क्यों करते थे इसके लिए करते थे पहले सालों में क्या होता था नए एक्विप्मेंट खरीदे के लिए प्रोसेज चलती थी सालों तक चलती थी और जब फाइनल नेड़े होता था तब वो चीज पुरानी हो जाती थी अब बताईए देश का क्या बना आउट अपडेट हो जाती थी और हम पैसे देशे से हमने इन सारी प्रोसेस को सिंप्लिफाई किया सालों से पैंडिंग डिफेंस सेक्टर के जो इश्यू थे उसको हमने निप्ताने का प्रयास किया पहले किसी भी आधुनिक प्रेटों या एक्विबेंट के लिए हमें दूसरे देशों की दरब देखना पड़ता था जरूरत के समय आपाधाभी में आयुद खरिदा जाता था यह लाओ वो लाओ कौन पुस्ताय भई हो जाए यहां तक की स्पेर पार्ट के लिए भी हम अन्य देशों पर निर्भर रहें दूसरों पर निर्भर वोकर इस देश की सुरुक्षा निश्चित नहीं कर सकते हमारे पांस यूरिक ववस्ता होनी चाहिए हमारे अपनी ववस्ता होनी चाहिए रक्षा खेतर में आत्म निर्भर होना यह राष्ट सेवा का भी बहुत बड़ा काम है और जो मैं देश के नौजवानों को भी आवाहन करता हूँ कि आप अपनी केरियर में इस खेतर को चूनिए हम ताकत के साथ खड़े होंगे माने दजी इस बजेट में भी हमने ज्यादा से ज्यादा रक्षा उपकर रहा है भारत में ही बनाएंगे भारतिये कंपनियों से ही खरी जेंगे ये बजेट में प्रावधान किया है भारते लाने के रास्तों बंद करने की जिशाने हम कदम बढ़ाए है हमारी सेनाओं की जरूर पूरी होने का रावा हम एक बड़े डिफेंस एक्ष्पोर्टर बनने का सपना ले करके चल रहे हैं और मुझे भी स्वाब है ये संकल पर पूरा होगा मैं जानता हूँ कि रक्षा सोधों में कितनी बड़ी ताकतें पहले अच्छे अच्छों को खरीज लेती थी ऐसी ताकतों को मोधी ने चुनोती दिये और इसलिए मोधी पर उनकी नाराजी ने गुस्सा होना भी बहुत स्वाबा भी करे और उनका गुस्सा प्रगेट भी होता रहता है मने देख जी विपक्ष कि हमारे सुखे को साथियों ने हाँ महिंगगाई का मुद्दा भी उठाया अच्छा लगता देश का भी भला होता अगर आपके चिंता तब भी होती जब कॉंग्रेस के नित्रुत्म में यूपिय की सरकार थी ये दर्दू समय भी होना चाहिए था आप साथ भूल गए हैं मैं जर आपको याद दिलनाना चाहता हूँ कॉंग्रेस सरकार के आखरी पांच सालों में लगबग पूरे कारकाल में देश को डबल दीजीट महंगाई की मार जिलनी पड़ी थी हमारे आने से पहले ये स्थिती थी कॉंग्रेस की नीतियां ऐसी थी कि सरकार खुद मानने लगी थी कि महंगाई उसके नियंतन से बाहा रहा दो हजार ग्यारा में कतकानिन वित्त मंत्री जी ने लोगों से बेशर्मी के साथ कह दिया था कि महंगाई कम करने के लिए किसी अलादिन के जादू की उमिद न करें ये आपके नेताओं की और संवेदन सिल्टा हमारे चिदंबरम जी जो कि इन दिनों एकोनोमी पर अखबारों में लेक लिखते हैं जब सरकार में थे तब क्या कहते थे उस समय के नेता क्या कह रहे थे आपके हो कहते थे दो एजार बारा में उन्होंने कहा था कि लोगों को 15 रुपिय की पानी की बोतल और 20 रुपिय की आस्क्रिम खरिदने में तकलिब नहीं होती लेकिन गेहूं चावल पर एक रुपिया बढ़ जाए तो बरदास्त नहीं के होता ये आपके नेताओं के बयान याने महंगाई के प्रती कितना असम्वेदन से रविया था ये चिंता का कारणा है मानिय अद्धिक जी महंगाई देश के सामान ने मानवी से सीधा जुड़ा हुआ मुद्दा है और हमारी सरकार ने एंडिये सरकार ने पहले दिन से सतर्क और सम्वेदन सिल रह करके इस मसली को बारीकाई से हैंडल करने का प्यास किया है और इसलिए हमारी सरकार महंगाई नियंतर को अपनी वित्तिय पॉलिसी का प्रात्मिक लक्ष बनाया हमने मान्यतक जी सो साल में आई इतनी बड़ी महामारी के इस कालखंड में भी हमने प्रयास किया कि महंगाई और जरूरी चीजों की किमत आस्मान न चुए सामान ने मानवी के लिए सामान ने मानवी के लिए दादा आपके काम की बात है अरे आपके काम की बात है मैं जाल हो रहा है आपके काब आएगा थोड़ा बे आगे जाओंगा तो आपके काब आएगा मने दिजी मंगाई और जरूरी चीजियों की किमत आसमान नच हुए सामान ने मानवी के लिए खास कर गरीब के लिए महंगाई बरदाद की सीमा से बाहर न हो और महंगाई को नियंतरण में रखने के लिए हमने क्या किया है ये आंक ये खुद बता रहे हैं कॉंग्रेस के जहां महंगाई दर डबल डिजिट में थी दस प्रतिशत से जादा थी वहीं 2014 से 2020 के 2014 से 2020 था महंगाई पांच प्रतिशत से कम रही है पांच प्रतिशत से कम रही है कोरोना के बावजूद आपको मैं बोलने देना चाहता हूं तो कि आगे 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 मजा होने वाली है जरा इंतजार करो आ रहा हूं कोरोना के बावजूद इस साल महंगाई 5.2 प्रतिशत रही है और उसमें भी फूड इंफलेशन 3 प्रतिशत से कम रही है आप अपने समय में वैश्वीक परिस्थित्यों की दुहाई देकर पल्ला जाण लेते थे वैसे महंगाई पर कॉंग्रेस के राजबेंट पंडित नहरू जी ने लाल के लिए से क्या कहा हा वह जरा आपको मैं बताना चाहता हूँ पंडित नहरू देश के पहले प्रदान मंतरी लाल के लिए से बोल रहे है देखिए आपकी इछा रहती है ने मैं पंडित जी का नाम नहीं बोलता हूँ आज मैं बार बार बोलने वाला हूँ आज तो नहरू जी ही नहरू जी मजा लिजी आज आज आपके नेता कहेंगे बज़ा है आज मन्यत जी पंडित नहरू जी ने लाल के लिए पर से कहा था और ये उस जमाने में कहा गया था तब ग्लोबलाइजेशन इतना नहीं था नाम महत्र का भी नहीं था उस समय नहरू जी लाल के लिए से देश को संबोजन करते हुए क्या कह रहे हैं कभी कभी कोरिया में कोरिया में लड़ाई भी हमें प्रभावित करती है इसके चलते बस्तूओं की किमते बढ़ जाती है इती नहरू जी बारत के पहले प्रदान मंत्री कभी कभी कोरिया में लड़ाई भी हमें प्रभावित करती है इसके चलते बस्तूओं की किमते बढ़ जाती है और यह हमारे नियंत्राण से भी बहार हो जाती है देश के सामने देश का पहला प्रदान मंत्री हाद उपर कर देता है आगे क्या कहते हैं देखो जी आपके काम की बात है आगे कहते हैं पंडित नहरु जी आगे कहते हैं अगर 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 अमेरिका में भी कुछ हो जाता है तो इसका असर भी वस्तों की किमत पर पड़ता है सोचिये सोचिये तब महिंगाई की समस्या कितनी गंबीर थी कि नहरु जी को लाल किले से देश के सामने हाथ उपर करने पड़े थे नहरु जी ये तब कहा था मान्य अत्यक जी अगर कॉंग्रेट्स सरकार आज सप्ता में होती क्या देश का नसीब है देश बज़ गया लेकिन आज अगर आप होते तो मेंगाई कोराने कोरोना के खाते में जमा करके जार करके निकल जाते हैं आप लोग लेकिन हम बड़ी समवेद अंजिलता के साथ इस समस्या को महत्वपून समच करके उसके समाधान के लिए पूरी ताकत से काम कर रहे हैं आज आज दुनिया में अमेरिका और OECD जैसे देशों में अमेरिका और OECD देशों में महंगाई साथ प्रतिशत है करीब करीब साथ प्रतिशत लेकिन मानिय देख जी हम किसी पर ठीकरा फोड़ करके भाग जाने वालों में से नहीं है हम इमानदारी से प्रयास करने वालों में लोग है जिम्मेवारी के साथ देश वास्यों के साथ खड़े वेने वाले लोग है मानिय देख जी इस सदन में गरीबी कम करने की भी बड़े बड़े आंकड़े दिये गए लेकिन एक बात भूल गए इस देश का गरीब इस देश का गरीब इतना विश्वाद गाती नहीं है कि कोई सरकार उसकी बलाई के काम करे और वो फिर उसको ही सत्ता से बार करे इस देश के गरीब के सभाव में नहीं है आपकी ये दुरुदा सा इसलिए आई क्योंकि आपने मान लिया था कि नारे देकर के गरीबों को अपनी चुंगाल में फसाय रखोगे इस देश का गरीब इतना जागरूत है कि आपको 44 सीटों पर सिमेट दिया 44 सीट पर लागर गर रोग दिया कॉंग्रेस 1971 से गरीबी हटाओं के नारे पर चुनाव जीतती रही थी 40 साल बाद गरीबी तो हटी नहीं लेकिंग कॉंग्रेस कॉंग्रेस सरकार ने नई परी बाशा दे दी मानिय अद्धक जी देश के नवजवानों ने इन बातों को जानना बहुत जरूरी है और अद्धक जी आप देखिए कि ये डिस्रप तब करते हैं उनको अंदाज आता है चोट बड़ी गहरी होने वाली है उनको मालूम है उनको मालूम है कि मुसिबत में फसे हैं आज और कुझे लोग बोल करके भाग जाते हैं और जेलना ऐसे बेचारों को पड़ता है मान्य अद्धक जी चालिस साल बाद कॉंग्रेश गरीबी तो नहीं अटी लेकिन गरीबों ने कॉंग्रेश को हटा दिया और कॉंग्रेश ने क्या किया मान्य अद्धक जी कॉंग्रेश ने गरीबी की परिभाचा बदल दी 2013 में 2013 में एक ही जटके में उन्होंने कागज पे कमाल करके 17 करोड गरीब लोगों को अमीर बना दिया ये कैसे हुआ इसकी सचाई देश के युगाओं को पता होना चाहिए मैं आपको उधान देता हूँ आपको बालू मैं मारे देश में पहले रेल्वे में फस्ट क्लास सेगन क्लास थर्ड क्लास होता था जो फस्ट क्लास होता था एक लाइन लिखी रहती थी दरवाजी के बाज़ेगल में सग्लास में दो लिखी रहती थी थर्ड क्लास में तीन इनको लगा ये थर्ड क्लास वाला जरा मैसेड ठीक नहीं है तो उन्हों ने एक लाइन निकालती ये इसके तरीके ऐसे ही हैं और उनको लगता है कि वह गरीबी हड़ गई और उन्होंने सारे उसके बेजिक नॉम्स बदल करके कह दिया है 17 करों गरीब नेजीने जाएंगे इस प्रकार चे आंकड़े बदलने का काम वो करते रहे हैं मान्य अद्धक जी यहां को तात्रिक मुद्वा को उठाने की कोशिश की मैंने तो समझने की बहुत कोशिश की शाहिद कोई समझ पाया हो ऐसा तो मुझे अभी कोई मिला नहीं है लेकिन जो को समझ पाया होगा तो मैं समझ लेक लिए तयार हूँ ऐसे ऐसे कुछ बाते सुनता हूँ तो मन्य दग जी सदन में राष्ट को लेकर बाते हुई ये बाते हरान करने वाली है मैं बेरी बात रखने से पहरे एक बात दोहराना चाहता और मैं कोट कर रहा हूँ ये जानकारी बेहत हैरत में डालने वाली है कि बंगाली, मराथे, गुजराती, तमील, आंद्र, उडिया, असमी, कंडर, मलियाली, सिंधी, पंजाबी, पठान, कश्मीरी, राजपूत, और हिंदुस्तानी, बाशा भासी जनता से बसा हुआ, विशाल मद्यभाग, कैसे सेंकडो वर्सों से अपनी अलग पहचान बनाये हैं, इसके बावजूद, इन सबके गुंदोष, कमोगोष एक से हैं, इसकी जानकारी, पुरानी परंपरा, और अभी लेकों से मिलती हैं, साथ ही, इस पूरे दोरान वेस्पस्ट रूप से ऐसे भार्किये बने रहें, जिनकी राष्ट्रिये विरासत एक ही थी, और उनकी नैतिक और मानसिक विश्यस्ताएं भी समान थी, एक कोटेशन हैं, हम भार्कियों की इस विश्यस्ता को बताते हुए, इस कोटेशन में, दो सब्दों गौर करने वाले हैं, राष्ट्रिय विरासत, और ये कोट, पंडित नहरुजी का है, ये बात कही थी नहरुजी ने, और अपनी किताब भारत की खोज में है, हमारी राष्ट्रिय विरासत एक है, हमारे नायतिक और मानसिक विश्यस्ताएं एक है, क्या बिना राष्ट के ये संभव है, इस सदन का, ये कहकर भी अपमान किया गया, कि हमारे समिधान में, राष्ट्र शब्द नहीं आता, सम्वेधान की प्रस्तावना में लिखा, राष्ट्र पढ़ने में नायें, ये हो नहीं सकता है, कॉंग्रेस, ये अपमान क्यों कर रही है, मैं इस पर बिस्तार अपने बात रखूँगा, मानिय अद्द जी, राष्ट्र कोई सब्ता या सरकार की विवस्ता नहीं है, मानिय अद्द जी, हमारे लिए राष्ट एक जीवित आत्मा है, और इससे हजारों साल से, देश्वासी जुड़े हुए हैं, और जूजते रहे हैं, हमारे हाँ, विश्णु पुराण में कहां गया है, ये किजी बाज़बवाले ने नहीं लिखा है, विश्णु पुराण में कहां गया है, उत्रम यत समुद्रक्ष्य हिमाद्रेश्चे विदक्षणम वर्सतत भारतम नाम भारती यत्रसंतती ही, यानि समुद्र के उत्तर में और हिमाद्रेश्चे दक्षिण में जो देश है, उसे भारत कहते हैं, तता उनकी संतानों को भारती कहते हैं, विश्णु पुराण का ये स्लोग, अगर कॉंग्रेस के लोगों को स्विकार ये नहीं है, तो मैं एक और कोट इस्तिमाल करूँगा, क्यों कुछ चीजों सापको ऐलर्जी हो सकती है, बैद कोट कह रहा हूँ, एक च्छा आता है, मगर इतिहास में विरल ही आता है, जब हम पुराने से बाहर निकल कर नए युग में कदम रखते हैं, जब एक यूग समाप्त हो जाता है, जब एक देश की लंबे समय से दबी हुई आत्मा मुक्त होती है, ये भी नेहरुजी के ही बोल है, आखिर किस नेशन की बात नेहरुजी कर रहे थे जी, ये नेहरुजी कह रहे हैं, और मानिय देग जी यहाँ तमील सेंटिमेंट को आग लगाने की भारिक कोशिश की गई, राज निति के लिए कॉंग्रेस की जो परंपरा अंग्रेजोस के विरासत में आई दित्ती हैं, तोड़ो, तोड़ो, तोड़ो और राज करो, तोड़ो और राज करो, बाटो और राज करो, लेकिन मैं आज तमील भार्षा के महा कवी, मानिय अद्द्जी तमील भार्षा के महा कवी और स्वतंत्र सेनानी आदर्णिय सुब्रमनियम भारती ने जो लिखा था, मैं यहां दोहराना चाहता हूँ, तमील भाषी लोग मुझे ख्षमा करे, मेरे उच्चारों में कोई गल्ती हो तो, लेकिन मेरा आदर्णिय भावना में कोई कमी नहीं है। भारत नांडे घल नाडे, पोड रुवोम इक्ते इमक किले इडे। इसका भावार्थ जो उपलब्द है, वो इस तरह का है। सुब्रमनियम भारती जी कहते हैं, जो उन्होंने तमील भाषा में कहा है, उसको मैं अनुवात जो भाव में जो उपलब्द हुआ है, मैं कह रहा हूँ, सम्मानित जो सकल भिश्व में महिमा जिन की बहुत रही है, अमर ग्रंट से वे सभी हमारे उपनी शदों का देश यही है। सुपरमिलम भारती कह रहे हैं, गाएंगे यस हम सब इसका, यह है स्वर्निम देश हमारा, आगे कौन जगत में हम से, यह है भारत देश हमारा. यह है भारत देश हमारा ये सुब्रहमनें भारती जी की कविता का भाव है ये वो संस्कुति है और मैं आज तमिल के समनागरिकों को सल्यूट करना चाहूंगा जब जब हमारे सीडियस रावत दक्षिन में हेलिकॉप्टर के खस्मात में उनका नीदन हुआ और जब उनका बोड़ी तमिल नाड़ों में हवाई डेटने की तरफ ले जाने के लिए रास्ते पर गुजर रहा था मेरे तमिल भाई मेरी तमिल बहने लाखों की संख्या में गंतों तक कतार में खड़ी रही थी रोड़ पर कोई सुतना नहीं संदेश में इंतजार करते खड़ी रही थी और जब जब सीडियस रावत का बोड़ी वहाँ से निकल रहा था तब हर तमिल वासी बहर तमिल वासी गवरों के साथ हाद उपा करकर के आँख में आशू के साथ कहता था वीर बनक कम वीर बनक कम वीर बनक कम ये मेरा देश है लेकिन कॉंग्रेश को हमें साथ है इन बातों से नफरत रही है विभाजन कारी मान सिकता उनके डियने में गुज गई है अंग्रेश चले गए लेकिन बांटो और राज करो ये नीतिक कॉंग्रेश ने अपना चरित्र बना लिया है और इसलिए है आज कॉंग्रेश तुक्डे तुक्डे गैंग की लीडर बन गई है माने सदर्शे माने सदर्शे प्लीज मैंने सभी माने सदर्शे को प्रयाप समय प्रयाप सद दिया था जब सदन के नेता बोल रहे है ये अप्रयादित माचरन आपका ठीक नहीं है ये सदन की गरिमा नहीं है जो लोग तंतर की प्रक्रियाद से हमें रोक नहीं पा रहे हैं वो यहाँ अनुशासन हिंता करके हमें रोकने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन इसमें भी विफलता मिलेगी इसमें भी विफलता मिलेगी मानिय अध्यक्ष महोदाए कॉंग्रेस पार्टी का सत्ता में आने की इच्छा फतम हो चुकी है लेकिन जब कुछ मिलने वाला नहीं है तो कम सकंब बिगाड़ तो दो ये फिलोसफी पराच निराशाबादी लेकिन उस मोह में बरबाद करकर के छोड़ेंगे इस मोह में देश में वो बीजबो रहे हैं जो अलगाव की जड़ों को मजबूत करने वाले है सदन में ऐसी बाते हुई कि जिसमें देश के कुछ लोगों को उक्साने का भरपूर प्यास किया रहा अगर पिछले साथ साल से कांग्रेस के हर कारणा में हर गतिवीदी उसको बारी किसे देखेंगे तो हर चीज़ को अगर धागे में बात करके देखेंगे तो इनका गेम प्लान क्या है वो बिलकुर समझ में आता है और वो ही मैं आज उनका खुला कर रहा हूं मानिय अद्दग जी आपका गेम प्लान कोई भी हो मानिय अद्दग जी ऐसे बहुत लोग आए और चले गए लाखों कोशी से की गई अपने स्वार्तवस की गई लेकिन ये देश अजरा अमर है इस देश को कुछ नहीं हो सकता आने वालों को इस प्रगार की कोशिश करने वालों को हमेशा कुछन कुछ गवाना पड़ा है ये देश एक था स्रेश्ट था ये देश एक है ये देश स्रेश्ट है और स्रेश्ट रहेगा इसी विश्वास के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं मानिय देगे मानिय देगे मानिय देगे यहाँ कर्तव्यों की बात करने पर भी एतराज जताया गया है उससे भी कुछ लोगों को पिड़ा हुई है कि देश का प्रधान मंत्री कर्तव्यों की बात क्यों करता है कर्तव्यों की चर्चा हो रही किसी बात को समझ के अभाव से या बद इरादे से विकृती से घर देना विवात खड़ा कर देना ताकि खुद लाइम लाइट में रहे बहरान हो अच्छानक कॉंग्रेस को अब कर्तव्यों की बात चुपने लगी है आप लोग अधिर अंजेंजी आप बैठिये आप बैठिये बैठिये अरे आप खी जिन्दी बोलते हैं रहा है आपका वही काव है मानियते जी मानियते जी आप लोग मानियत जी आप लोग कहते रहते हैं कि मोदी जी नहरू जी का नाम नहीं लेते हैं तो आज मैं आपकी मुराद बराबर पूरी कर रहा हूँ आपकी प्यास बुजा रहा हूँ देखे कर्तवियों के सबन में कर्तवियों के सबन में कर्तवियों के सबन में नहरू जी ने क्या कहा था जरा मैं आज कोट सुनाता हूँ मानिया देजी पंडित नहरुजी देश के प्रधम-प्रदान मंत्री उन्होंने क्या कहा था मैं आप से फिर कहता हूं मैं कोट कर रहा हूं मैं आप से फिर कहता हूं कि आजाद हिंदुस्तान है आजाद हिंदुस्तान की सालगीर हम मनाते हैं लेकिन लेकिन आप एस हमाएगे शीखो शीखने में काम आएगा तैयरी करो लेकिन आजादी के साथ जिम्मेदारी होती है और करतब ये कोई ही दूसरे सब्दों में जिम्मेदारी कहते है इसलिए कोई समझना हो तो मैं समझा दूँ करतव्य को दूसरे सब्गों में जिम्मेदारी कहते है अब ये पंडित नहरू का कोट है मैं आप से फिर कहता हूँ कि आजाद हिंदुस्तान है आजाद हिंदुस्तान की साल गिरह हम मनाते हैं लेकिन आजादी के साथ जिम्मेदारी होती है जिम्मेदारी करतव्य, खाली हुकूमत की नहीं, जिम्मेदारी हर एक आजाद सक्ष की होती है और अगर आप उस जिम्मेदारी को महसूस नहीं करते, अगर आप समझते नहीं तब पूरी तोर पर आप आजादी के माने नहीं समझे और आप आजादी को पूरी तोर से बचा नहीं सकते हैं ये करतव्य के लिए देश के प्रत्याम प्रदान मंत्री पंडित नहरुजी ने तहां था लेकिन आप उसको भी भूल गए, आप उसको भी भूल गए, मान्य दग्ये, मान्य दग्ये, मैं सदन का ज्यादा समय लेना नहीं चाहता हूँ, अब वो भी ठक गए हैं मान्य दग्ये, हमारे यहां कहा गया है, शन शह कनस्टैवा, विद्याम अर्थच साधयेत शने नश्टे कुतो, विद्या कने नश्टे कुतो धनम अर्थात, विद्या ग्यान के लिए एक एक पल महत्वपुन होता है संपत्ति संसाधनों के लिए एक एक कन जरूरी होता है एक एक शन बरबाद करके ज्यान हासिल नहीं किया जा सकता और एक एक कन बरबाद किया गया, छोटे छोटे संसाधनों का समूच्छतीत प्रयोग नहीं किया गया तो संसाधन व्यर्थ हो जाते हैं मैं कंग्रेस और उसके सयोग्यों से कहूंगा आप ये मन्थन जरूर कीजिए कि कहीं आप इत्यास के इस महत्वपुन अहम च्छन को नस्थ तो नहीं कर रहे हैं मुझे सुनाने के लिए मेरी आलोशना करने के लिए मेरे दल को कोच्छने के लिए कि बहुत कुछ है कर सकते हैं आप और आगे भी आगे भी करते रहिए मोको की कमई नहीं है लेकिन लेकिन आज हादी के अमरित काल का इस 사माएं पच्चो ते पच्चतर वर्स का ये समय भारत की विकास यात्रा में सकार आत्मक योगदान का समय है मैं विपस्ट के और यहां पर बैठे विए भी सभी साथियों से और इस सदन के माध्यम से देश वाचियों से भी आज हादी के इस अमर्त महोसव के परव पर आगरे करता हूं निवेदन करता हूं अपेक्षा करता हूं कि आओ इस आज हादी के अमरुत महुत्सव को हम नए संकल्पों के साथ आत्म निर्भर भारत बनाने के संकल्प के साथ एक जूट होकर हम लग जाएं कोशिश करें पिछले 75 साल में जहां जहां कम पड़े हैं उसको पुरा करें और आने वाले 2047 के सतावी वर्ष बनाने देश को कैसा बनाना है उसका संकल्प लेकर के आगे भड़े देश के विकास के लिए मिल करके काम करना है राजनीती अपने जगा पर है हम दलगत भावनाव से उपर उट करके देश की भावनाव को लेकर के जीएं चुनाव के मैदान में जो कुछ करना है करते रहिए लेक कि ऐसी मजबूत नीव पर ऐसी प्रगची के पर पहुंची हुई सो साल की उस यात्रा के बाद देज ऐसे लोगों के हाथ में जाए ताकि उनको आगे ले जाने का मन कर देजे हम यहीं सोचें कि जो समय मिला है उसका हम सदुपयोग करें हमारे स्वर्णी भारत के निर्मान मे हम कोई कोताई न बरते हैं पूरे सामर्त के साथ उसमें काम में लगे मनिय अद्धिक जी मैं फिर एक बार प्राष्ट पती जी के उद्भधन को धन्यवाद प्रस्ताव को अनुमोदन करता हूं और मैं इस सदन में चर्चा में भाग लेने वाले सभी मानिय सांसदों का भी फिर से एक बार धन्यवाद करते हुए आपने जो अफसर दिया रोका टोका के कोशिश के बावजित भी मैंने सभी विश्वा को स्पास करने का प्राष्ट किया है बहुत बहुत धन्यवाद मानिस सदस्यकन दन्यवाद प्रस्ताओं पर तेरा सदस्यों के प्रस्ताओं आये हैं स्री एनके प्रेम चंदन जी प्रोपेसर सोगत राय विनायक भाव रावत बेनी बैनन जी इबी इडन जी एदोकेट अधर प्रकास जी प्रताब राव जादो जी के सुरेज जी, वीके, स्री कंदन, परदूद बोरोदोलोई, स्रीमती रामेहरिदास, अजीर अंजन चोधी, स्री मनिकम टेगोर्ड ने संशोधन प्रस्तुत किये अब मैं सभी संशोधों को एक साथ समा में मद्दान के लिए रखता हूँ प्रश्त ने कि माणने सदशोधारा प्रस्तुत सभी संशोधों को स्विकत किया जाए मेरे विजयार में नवालों के पक्षणा,ay नवालों के पक्षणा संशोदरन स्विकर्त हुए अब मैं राश्ट्पति के अभिवाशन के दन्यवार प्रस्ताओं को सभा मढदान के लिए रखता हूँ प्रश्टिये की राष्ट्पती की सिवान रिप्ट की शब्दों से एक समावेदन प्रस्तूत किया जाए कि सत्र में समवेत लोगसभा के सदश राष्ट्पती के उस अभिवाशन के लिए जो उन्होंने 31 जनवरी 2022 को एक साथ समवेत संसत की दोनों सभाओं के समक्षदेनी की किरपा की उनके अत्यंत आबारी है जो सदश इसके पक्षमें हाग हैं जो सदश विरोध में नाग हैं मेरे विचार में निन्ने हावालों के पक्षमा प्रस्ताव सीकर्ट हुआ अब केंदी बजट पर सामाने चर्चा होगी और उसके बाद जो श्रीनिकाल के लोग बचे हैं उन पर होगी